नमस्कार दोस्तों, आप जुड़ चुके हैं VOICE OF MP से और मैं हूं अब्दुल अली ईरानी। नगर पालिका प्रशासन, पुलिस प्रशासन और जिला प्रशासन द्वारा आज हर्कियाखाल जो जाजू सागर डैम की अवैध भूमि जो है, जहां पर अवैध खेती हो रही है और पानी की अवैध पानी चोरी हो रहा है, वहां पर आज कार्रवाई करने के लिए पूरा प्रशासन पहुंच चुका है। सुबह सात बजे से कार्रवाई जारी है और यहां पर जो अवैध रूप से पाइपलाइन बिछी हुई है, मोटर लगी हुई है, उसको उखाड़ा जा रहा है। पुलिस बल प्रशासन के साथ यहाँ पर सुबह सात बजे से मौजूद है और सात बजे से ये कार्रवाई सुबह प्रारंभ हो चुकी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं बड़ी संख्या में करीब करीब छः से सात JCB दिखाई दे रही है। फायर ब्रिगेड यहाँ पर मौजूद है, एम्बुलेंस मौजूद है, पुलिस का पूरा महकमा मौजूद है। एसडीएम ममता खेड़े, स्वयं तहसीलदार तहसीलदार जीरन और तहसीलदार नीमच, साथ ही साथ Vaishali Singh DSP, CSP Phool Singh Paraste, CMO Mahendra Singh Vashisht, additional SP additional SP NS Sisodia, थाना प्रभारी सिटी जो है योगेंद्र सिंह सिसोदिया और सारे लोग यहाँ पर मौजूद है। और नगर पालिका द्वारा ये अवैध रूप से जो मोटरें चलाई जा रही, पाइपलाइन बिछाई जा रही, इसको उखाड़ने के लिए पूरा प्रशासन लगा हुआ है। आप देख सकते हैं मेरे पीछे किस तरह से यहाँ पर गाड़ियाँ चल रही है और किसी भी तरह से पुलिस ने ये व्यवस्था कर रखी कि किसानों और गांव वालों को जो है इस कार्रवाई के दौरान आसपास नहीं आने दिया जा रहा है। ये कार्रवाई अभी पुलिस कर रही है। अभी अवैध जो खेती है उसको नहीं छेड़ा जा रहा। हालांकि लगभग सारे खेत अभी साफ पड़े हैं, लेकिन किसी भी तरह से अभी प्रशासन इस कोशिश में है कि आज जिस तरह से भी अवैध खेती है उसको उखाड़ा जाए। देखना ये है कि अभी सीमांकन को लेकर क्या कार्रवाई होती है। साथ ही साथ यहाँ पर जो नगरपालिका के जाजू सागर बांध जो है, इसके कुएं भी है, उसको लेकर किस तरह की कार्रवाई होती है, उस कुएं से पानी न कोई ले पाए, इसके लिए क्या कार्रवाई करती है। VOICE OF MP के लिए मेरे सहयोगी पवन राव शिंदे के साथ अब्दुल अली ईरानी।